इस लेक्चर में आपको correlation की केस स्टडी दिखाई जाएगी, बड़ी सिंपल और क्विकली दिखाई जाएगी। मैं स्क्रीन पे जाता हूँ, यहाँ पे लिखते हैं हम correlation. Correlation लिखने के बाद हम देखते हैं जो correlation डीएफ के अंदर जो हमने पहले से डेटा लोड किया हुआ है, ये सारा हमारा डेटा फ्रेम आ गया। अब correlation हमने देखना है तो मैं सिंपली क्या करूँगा, डी एफ डॉट कोर, तो ये मेरे पास पूरे डीएफ का correlation आ जाएगा। ये पूरे डीएफ का correlation आ गया। Let me सी, और ये मुझे बता रहा है कि इसके अंदर स्ट्रिंग और फ्लोट भी मौजूद है। तो इसका बेहतरीन तरीका क्या है, मैं डीएफ के अंदर सिर्फ जो न्यूमेरिक वेरिएबल्स हैं सो उनका हीट मैप बना देते हैं। ठीक है, create a heat map of correlation. Directly हम हीट मैप बना लेंगे डीएफ correlation का, और ऑब्वियसली ये उन्हीं वेरिएबल्स का बनेगा जो न्यूमेरिक वेरिएबल्स हैं। कौन कौन से हैं जी, एज एंड फेयर। तो मैं यहाँ पे डबल कोटेशन मार्क लगा के एज कोमा फेयर लें जनाब, ये correlation मैट्रिक्स आपके सामने आ गया। ये point zero nine seven correlation है। अब आपने बताना है कि ये हाईएस्ट है कि लोएस्ट है, और यहाँ पे पॉइंट ज़ीरो नाइन सेवन वही चीज़ है कि फेयर और एज, यानी कि एज बढ़ने से क्या फेयर बढ़ रहा है या नहीं बढ़ रहा। ठीक है, तो ये हमारा correlation था। आप किसी और वैल्यू पे भी लगा सकते हैं, से फॉर एग्जांपल आप ये वाला correlation भी लगा सकते हैं कि जो फेयर है, ठीक है, वो किस, आ, किस बेस पे बढ़ रहा है। से for example fare based on age हो गया, बेस्ड ऑन सर्वाइवल क्लास भी आप देख सकते हैं। आपको दो न्यूमेरिक वेरिएबल चाहिए, मेल और फीमेल की जो एज है इसका correlation भी आप लगा सकते हैं। से फॉर एग्जांपल यहाँ पे हमारे पास जो एक डेटा था age underscore male and female, age underscore female, आप इनका भी correlation निकाल सकते हैं लाइक this core. ये नन वैल्यू आ रही है, इसका मतलब इनका correlation कोई नहीं निकलना because there is something wrong here. तो मैं यहाँ पे एज अंडरस्कोर मेल को दोबारा से चेक कर लेता हूँ। डीएफ के अंदर डीएफ की जो एज है उसकी वैल्यू में सिर्फ अगर मेल आए तो ये एज अंडरस्कोर मेल है, इनकी एज, ये एज नहीं आना, सेक्स आना है। सो ये एज आ जाएगी और female is equal to डी एफ के अंदर डी एफ सेक्स फीमेल इसकी एज, ये हमारे पास आ गया जी age underscore male dot core, इसके अंदर हम लगा देंगे एज अंडरस्कोर फीमेल। ये अभी भी हमारे पास नन आ रहा है, इसका मतलब है कोई इतना रिलेशनशिप इसका नहीं है, you can not compute this और maybe there is something wrong. अब इसको हम एक और तरीके से देख सकते हैं, S N S dot scatter plot, तो एक्स पे हम रख देंगे is equal to age underscore female comma Y पे रख देंगे एज अंडरस्कोर मेल, कोई वैल्यू नहीं है यहाँ पे, there is something wrong. Age underscore male तो हमारे पास आ रहा है डॉट तो D data is equal to D, I see, उसके अंदर नल वैल्यूज़ हैं अभी भी, इस वजह से ये हमें रॉन्गली प्रेडिक्ट कर रहा है। सो बाय द वे आप इस तरीके से correlation निकाल सकते हैं। अब हम टिप्स के डेटा पे correlation निकाल के देखते हैं। तो मैं यहाँ पे टिप्स एंड correlation, यहाँ पे टिप्स का डेटा डाउनलोड करते हैं, is equal to S N S dot load data set, और इसके अंदर हम टिप्स लिख देते हैं। टिप्स का डेटा कुछ इस तरीके से नज़र आता है, आप लोगों को पता होना चाहिए। तो हम टोटल बिल एंड टिप का correlation देखेंगे, विच मेक सेंस कि क्या बिल के बढ़ने से टिप भी बढ़ती है कि नहीं। सो, उसका तो हम सबसे पहले स्कैटर प्लॉट बनाते हैं, जिससे हमें पता चल जाएगा कि टिप बढ़ती है कि नहीं बढ़ती, ठीक है। एंड हेयर यू गो, ये आपको एक प्लॉट बता रहा है कि डेटा के बढ़ने से टिप भी बढ़ रही है, लेकिन हम इसका लीनियर मॉडल भी बना सकते हैं, जैसे S N S dot L M plot. L M plot हमें क्या करता है, वो कुछ इस तरीके से रिजल्ट देता है, ये वाला जो है प्लॉट, ठीक है। सो मैं एल एम प्लॉट पहले बनाता हूँ और एल एम प्लॉट से आपको बताता हूँ कि किस तरीके से correlation हमारे पास आता है। अगर correlation इधर वाला भी बढ़ रहा हो और ऊपर वाला भी बढ़ रहा हो तो आपके पास इसकी पॉजिटिव वैल्यू आएगी, ठीक है, लाइक दिस। तो अगर मैं आपको इसका correlation इंप्यूट करके दिखाऊं टिप्स के अंदर तो इसका correlation कुछ इस तरीके से आएगा। सिंपली आपने क्या करना है, अ, यहाँ पे डी एफ के अंदर जो टिप्स हैं, टिप का कोर निकालना है टोटल बिल से। तो ये आपके पास, अ, see, there is something wrong, let me see क्या रॉन्ग है। आई सी, ओहो मैं भी ठीक हूँ। यहाँ पे टिप्स है इस डेटा का नाम, तो टिप्स के अंदर जो टोटल बिल है इसका हमने डॉट कोर निकालना है टिप्स का साथ। तो ये आपके पास पॉइंट सिक्स सेवन आ गया, ठीक है। पॉइंट सिक्स सेवन इसका मतलब है ये पॉजिटिव correlation है, which can show you like this. तो ये एल एम प्लॉट क्या बताता है आपको, ये correlation की लाइन है, ठीक है। ये जितनी लाइन इस तरीके से ऊपर को जाती जाएगी correlation बढ़ता जाएगा, जितनी फ्लैट होती जाएगी correlation आपका क्या होता जाएगा, पॉजिटिव से न्यूट्रल होता जाएगा। अगर ये लाइन ये सीधी लाइन होगी तो correlation आपका ज़ीरो है, यानी कि एक के बढ़ने से दूसरे पे फर्क नहीं पड़ रहा। अगर ये लाइन ऐसे ऊपर को जाने लग गई तो इसका मतलब है correlation आपका पॉजिटिव है। अगर ये उल्ट हो गई तो इसका मतलब है correlation आपका नेगेटिव है। So here you can have a look कि ये पॉजिटिव correlation है, and we can also draw the examples of positive, neutral and negative correlation, ठीक है। सो हम खुद से भी ड्रॉ कर सकते हैं, but this is how you can have a correlation matrix, uh, correlation like this. और अगर आप इसका मैट्रिक्स भी बनाना चाहें, you can also draw matrix based on this thing. Correlation आपका ये भी आ गया। और अक्सर औकात correlation जो बनता है वो आपका डिफरेंट वेरिएबल्स का बनता है। अब यहाँ पे correlation के अंदर आपको एक प्लॉट बना के दिखाता हूँ कि S N S dot पेयर प्लॉट, और पेयर प्लॉट जो है वो पूरे टिप्स पे भी आप बना सकते हैं, ठीक है। ये आपका बेसिकली correlation की बेस पे ही बनता है। अगर आप गौर करें यहाँ पे टोटल बिल है, टोटल बिल और टोटल बिल का आपस में किस तरीके से बन रहा है correlation, ठीक है। और अगर आप देखें टोटल बिल और टिप का तो ये गया, सही है, ये यहाँ पे साइज़ है तो ये साइज़ है और टोटल बिल है। लेकिन आप देखेंगे कि टिप और टोटल बिल अगर गौर करें तो स्कैटर प्लॉट सिर्फ उसी का बनेगा जिसमें न्यूमेरिक वैल्यूज़ हैं, जिसमें इंटीजर्स हैं लेकिन कैटेगोरिकल वैल्यूज़ हैं वो उनका इस तरीके से प्लॉट बनेगा। और जिसमें कैटेगोरिकल वैल्यूज़ प्लस आपका यानी कि टिप और टिप अगर आप देखें, सॉरी दोनों अगर न्यूमेरिक सेम वैल्यू तो आपका इस तरीके से बनेगा प्लॉट। और यहाँ पे अगर देखें तो साइज़ है आपका और बाकी आपके पास टोटल बिल है। तो ये जो आपके पास पेयर प्लॉट बनता है ये सिर्फ कॉन्टिन्यूस वैल्यूज़ के ऊपर बनता है। अब अगर इसको मैं इसके अंदर आपको दोबारा से टिप्स एंड टोटल बिल के ऊपर पेयर प्लॉट बना के दिखाऊं तो it can also show you, wait, it can show you, but let me show you first. ये आपका पेयर प्लॉट हो गया। अब आपको मैं दिखाता हूँ तीन किस्म के जो बेसिक हमारे पास कोरिलेशंस होते हैं। मैं सिर्फ आपको negative, positive and neutral correlation की एग्जांपल्स यहाँ पे प्लॉट करके दिखाता हूँ, and then we will have a look. ये है जी, ये पॉजिटिव correlation होगा तो आपके पास कुछ इस तरीके से लाइन आएगी, ठीक है। ये पॉजिटिव correlation है यानी कि नीचे से ऊपर को जा रही है दोनों वैल्यूज़। ये न्यूट्रल correlation है, हर एक चीज़ फैली हुई है, न्यूट्रल correlation यानी कि एक के बढ़ने से दूसरे पे कोई इतना खास फर्क नहीं पड़ रहा, ट्रेंड जिसको हम बोलते हैं। ये नेगेटिव correlation है यानी कि एक बढ़ रही है तो दूसरी कम हो रही है। अगर आप गौर करें तो अगर ये वाली बढ़ रही है दूसरी वैल्यू कम हो रही है, तो ये नेगेटिव correlation है। सो इन तीनों के आप बेसिक प्लॉट्स भी बना सकते हैं, स्कैटर प्लॉट की बजाय आप एल एम प्लॉट भी बना सकते हैं, it's totally up to you. लेकिन अगर आप एल एम प्लॉट बनाते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि किस तरीके से ये तीनों शो होंगे वहाँ पे, ठीक है। And that's how you can actually draw them. मैं यहाँ पे S N S dot L M plot ये बना के आपको दिखाता हूँ तीनों के। सो, uh, ये हो गया इसका। इसके अंदर नहीं बन रहे, यहीं पे सेपरेट बनाते हैं। S N S dot L M plot X comma Y P O S. Okay, इसका नहीं बनेगा यहाँ पे। सो बाय द वे मैं आपको ये दिखाना चाह रहा था कि इसके ऊपर अगर ट्रेंड लाइन ड्रॉ की जाए, you can also make a line plot here, तो वो भी आपको कुछ इस तरीके से लाइन बना के दिखाएगा कि किस तरीके से इसमें ट्रेंड लाइन चलती है। सो यूजुअली तीन किस्म के correlation है, पॉजिटिव, न्यूट्रल एंड नेगेटिव। तो आप इस तरीके से correlation निकाल सकते हैं। correlation की वैल्यू आपको बताएगी कि एक के बढ़ने से क्या दूसरा बढ़ रहा है कि नहीं बढ़ रहा। तो यहाँ तक हमारा आज का लेक्चर जो है उसे हम, अ, फिनिश करते हैं। हमने जो आज कुछ सीखा उसकी सारी की सारी नोटबुक्स आपको गिटहब की लाइब्रेरी के ऊपर मिल जाएंगी, रेपोजिटरी के ऊपर मिल जाएंगी, वहाँ से आप इन्हें एक्सेस कर सकते हैं। ये जितनी भी चीज़ें आपको मैंने आज के लेक्चर में दिखाई हैं एग्जाम्पल के तौर पे, आप इसको एक ओरिजिनल ईडीए की फ़ाइल के ऊपर अप्लाई करें जो इसमें आप पहले एक्सप्लोरेटरी data analysis कर रहे थे उसी पे अप्लाई करें और इन डिफरेंट एनालिसिस को वहाँ पे यूज़ करके आप इसमें से इंटरप्रेट करने की कोशिश करें, जैसे आज हमने करने की यहाँ पे ट्राई की। इसका एक बेहतरीन तरीका ये होता है, जो भी आपके पास रिजल्ट्स हैं अगर आपको नहीं समझ आ रही तो चैट जीपीटी या डिफरेंट एल्गोरिथम्स को वो रिजल्ट्स दें और उन्हें अपना सिनेरियो बताएं कि आप क्या हाइपोथेसिस जनरेट कर रहे हैं, and then it can tell you जो आपके रिजल्ट्स हैं वो पॉजिटिव हैं, नेगेटिव हैं, या किस तरीके से आपका रिलेशनशिप बन रहा है, कंपैरिजन ऑफ मीन्स कैसे हो रहा है, या डिफरेंट किस्म के एनालॉजीज आप कैसे लगा सकते हैं। यहाँ तक आज का लेक्चर जो है उसे मैं रोकता हूँ।